Hello namaskar doston, kaise hain aap sabhi? Aap sabhi ka swagat karta hoon mere aapke cooking channel. अगर आपके पास आपके दो अंडे हैं, मतलब आपके घर में हैं, मतलब घर में है तो आपके ही हुए ना, तो आप ये recipe बना सकते हैं। अंडे और पोहे की recipe आज हम बनाने वाले हैं। बहुत अच्छी recipe है, झकास recipe है, मतलब आप खुश हो जाओगे, ऐसी recipe है। वीडियो में बने रहिएगा, लाइक और शेयर करके जाइएगा। तो पोहा ले लेना है आपको, एक कटोरी आपको पोहा लेना है, साथ ही साथ आपको ले लेना है आ, सूजी, दो से तीन चम्मच आपको सूजी डाल देनी है। ज़्यादा सूजी है तो डॉक्टर के पास जाना। उसके बाद इसमें हरा धनिया, थोड़ा सा हरा धनिया डाल देना है और दो आपको हरी मिर्च डाल देनी है। उसके बाद थोड़ा नमक डाल देना, नमक मैंने दिखाया नहीं है बट पेल देना नमक, ठीक है। फिर इसमें दो चम्मच आपको आ, ये दही डाल दीजिएगा और फिर आपको थोड़ा पानी डाल के और इसको पीस लेना है। पीसना है अच्छी तरह, फाइन पेस्ट कर लेना है, बिल्कुल रबड़ चौथर, और कुछ ऐसा होना चाहिए, इससे ज़्यादा ढीला मत कर देना वरना बनेगी नहीं, फिर तुम मुझे गालियाँ गलौज करोगे, ठीक है। तो ये ऐसा कर देना और बस उसके बाद पैन में आपको दो चम्मच ऑयल ले लेना है और कोने कोने तक हवा फैला देनी है। केतान पंखे, कोने कोने में हवा। <laughs> अब ये इसमें डाल देना और अब इसको आपको पूरे चारों तरफ इसको फैलाना, रायता फैलाना है, मतलब कोने कोने तक रायता फैल जाना चाहिए, कोई कसर नहीं छोड़नी आपको रायता फैलाने में। और ये देखिए ये बढ़िया तरीके से फैल चुका है, बढ़िया हो चुका है। अब इसको ढक के तीन से चार मिनट तक आपको मीडियम फ्लेम पे पकने देना है। अब जब तीन से चार मिनट हो जाए तो ढक्कन तो हट ही जाएगा, बट इसको फ्लिप मत करने लगना, ठीक है, पलटना मत, अपनी मर्दानी ताकत मत दिखाना। इसको पहले चारों तरफ से खोल लेना अच्छी तरह और ये देखिए हिलने लगा है। अब एक प्लेट ले लेना, प्लेट के ऊपर ऐसे इसके ऊपर डालना और इसको ऐसे पैन को ऐसे उल्टा कर देना, ठीक है, ऐसा करना वरना ये टूट जाएगा तो मुझे गालियाँ दोगे। फिर एक चम्मच ऑयल ले लेना, फिर अपने दो अंडे इसमें तोड़ देना और दो अपने दो अंडों में थोड़ा सा प्याज डाल देना, नमक डाल के इसको फेंट लेना अच्छी तरह और फिर हम इसको पैन में फैला देंगे, मतलब चारों तरफ इसको भी फैला देना है, एकदम इक्वल कोने कोने तक हवा जानी चाहिए। अब क्या करना, जो हमने पराठा बनाया था ना वो प्लेट में से निकाल के अच्छी तरह इसके ऊपर डाल देना है। तीन से चार मिनट पकने देना है मीडियम फ्लेम पे और फिर आपको इसको फ्लिप कर देना है। अब आप अपनी मर्दाना ताकत दिखा सकते हैं इसको फ्लिप करके, ठीक है। फिर से दो से तीन मिनट पकाइएगा और हमारा जो नाश्ता है वो आपके मुंह में घुसड़ने के लिए तैयार है। आपके मुंह में घुसड़िए, पड़ोसी के मुंह में घुसड़िए, कहीं भी घुसड़िए, मुझे क्या लेना देना है, ठीक है। आप इसको लाल, हरी, पीली के चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। और अच्छा लगा है वीडियो तो कम से कम दस लोगों के साथ शेयर कीजिए। माता रानी आपकी शुभकामना मनोकामना पूरी करेगी। कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए ये ठूसिए और पड़ोसी को ठुसाइए, दस लोगों को शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक करके जाइएगा, शेयर करके जाइएगा। Thank you so much.